मैं आप लोगों का और जो वेबकास्टिंग पे लाइव देख रहे हैं, सबका स्वागत करता हूँ और आज की यात्रा हम शुरू करते हैं। अभी मैं एक बड़ा ही सिंपल सवाल पूछ रहा हूँ। मेरे ख्याल से अधिकांश लोग वैसे हैं जो पहले दिन से कवर कर रहे हैं या वेबकास्टिंग पे देख रहे हैं। हाँ? अभी ये तो बराबर है कि प्रकृति में सब ठीक ठाक चल रहा है है ना? कभी हमको डिस्कस नहीं करनी पड़ती कि पृथ्वी कैसे घुमाएँगे या हवा में ऑक्सीजन कैसे बढ़ाएँगे, है ना? वो तो हमारा सब्जेक्ट और टेंशन है ही नहीं। ये तो बराबर है। हम चर्चा करते हैं मनुष्य जीवन पे, है ना? अब मनुष्य जीवन के दो सत्य हैं कुदरत की तरफ से। मैं बात सिर्फ या तो Nature की करता हूं या मनुष्य के मन की। और तीसरी बात जो करते हैं हम बुद्धि अहंकार की, वो ये बताने के लिए कि ये सब बकवास है, इनसे बचो। सो प्रकृति की ओर से मनुष्य के लिए, मनुष्य जीवन के लिए मैं बता चुका हूं कि दो सेट नियम है, उसके दायरे के बाहर मनुष्य अपना जीवन नहीं गुजार सकता है। और ये बात समझाने के लिए मैंने Bhagavad Gita का रेफरेंस भी दिया था। मैं थोड़ा भूल गया हूं मैंने क्या कहा था। अब आप में से कोई बताओ कि मनुष्य जीवन के लिए कुदरत के सेट दो क्या नियम हैं? दो ही नियम, हाँ, दो शब्द बस।
To the point.
To the point, yes, बोलो।
मिल मिल बांट के खाना
हाँ
और उनकी खुशी उनकी खुशी में हमारी खुशी होती है, दूसरों की खुशी में।
ठीक है, चलो चलो, दूसरों की खुशी, ठीक है। और कोई ट्राई करो। हाँ बोल बोल बोल।
karm karo, फल की चिंता मत करो।
ऐसा कुदरत ने बोला है?
हाँ।
नियम का अर्थ होता है कि उससे आप बच नहीं सकते, है ना। सब जने फल की चिंता से कर्म कर रहे हैं तो नियम कैसे हुआ? समझ गए बात? देखो एक्चुअल में जो मैं जगाना चाहता हूं वो थोड़ा समझ लेना मैं चाहता क्या हूं, खास करके यंगस्टर्स, है ना, कि मनुष्य में इंटेलिजेंस है वो यूज नहीं कर पा रहा है, है ना। अब मनुष्य में ऊर्जा है, एनर्जी है, वो यूज नहीं कर पा रहा है, उसमें साइकोलॉजिकल पावर है, वो यूज नहीं कर पा रहा है, है ना। अब मेरा सवाल बड़ा सिंपल था कि नियम, नियम मतलब क्या हुआ? आपको फॉलो करना ही करना है। तो karm karo पर फल की चिंता मत करो, ये नियम नहीं हो सकता। जैसे इन्होंने बोला कि सब मिलजुल के रहो, ये भी नियम नहीं है, आप बगैर मिलजुल के रह सकते हो, है ना। धर्म के नाम पे जो भी कर्म कर रहे हो वो फल की आशा में कर रहे हो, है ना। तो स्वतंत्र हो तो वो नियम नहीं है। बात समझ में आ गई? मैं जो समझाना चाह रहा हूं, हमेशा मुझे खुशी तब होगी जब बराबर सुनो मैंने क्या कहा। अभी सुनते भी आना बड़ा मुश्किल है, ये भी आर्ट है। हम वर्कशॉप में सिखाएंगे, सुनना भी एक आर्ट है, देखना भी एक आर्ट है। अभी तो वो भी भूल गए हम, ठीक है। तो दो नियम कि जिसके बगैर मनुष्य जीवन चल ही नहीं सकता, वो क्या है? बोलो। एक दो तीन लाइन से क्या बात है।
जब इन्होंने जवाब नहीं दे पाए तभी मुझे याद आ गया तुरंत। वो दो जो वर्ड है वो दृष्टा और साक्षी, ये दो इंपॉर्टेंट वर्ड आपने बोला था।
वेरी गुड। नहीं, वर्ड नहीं, वर्ड नहीं, मैंने नियम पूछा कि क्या नियम है, बोलो।
सर कंसंट्रेशन ने मानवता।
हाँ,
कंसंट्रेशन ने मानवता।
बगैर कंसंट्रेशन के आप नहीं जी सकते, बगैर मानवता के नहीं जी सकते। तो आतंकवादी क्या कर रहे हैं, पंडित मौलवी पादरी क्या कर रहे हैं? नियम, आप उसके बगैर जी सकते हो।
सर हमको दूसरे पर ज़बरदस्ती नहीं करनी है और।
अगेन यार क्या कर रहे हो तुम लोग, आप जबरदस्ती करके भी जी सकते हो। सिंपल है, कोई बताने वाला नहीं है यार, क्या बात कर रहे हो, चल बता, आजा मैदान में चल।
सर एक याद आ रहा है कि जो नियम पार्टिकल्स पे लागू होते हैं वही सेम नियम मनुष्य पे लागू होते हैं। प्लस माइनस पॉजिटिव नेगेटिव, वो जो भी चीज़ें पार्टिकल हर एक पार्टिकल पे लागू होती है वो सेम मनुष्य पे लागू होती है।
हाँ, लेकिन वो नियम क्या है मनुष्य जीवन के लिए?
सर, सर एक नियम है कि कर्म तो करना ही पड़ेगा, whatever it is, sleep, वो सब।
हाँ, वेरी करेक्ट, पहली बात है ये नियम है। मतलब मनुष्य कोई भी हो कर्म करना पड़ेगा, ये मनुष्य जीवन के लिए पहला नियम है, ये समझ लेना। अब नियम का अर्थ हुआ कोई बगैर कर्म करे रह नहीं सकता, मतलब नियम है। वेरी गुड। चलो दूसरा, अभी दूसरा एक और है।
कर्तव्य।
नहीं, कर्तव्य नहीं,
स्वधर्म।
नहीं स्वधर्म भी नहीं,
हेलो। हाँ सर, जो कि अपनी सेवा करना धर्म है, तो उसका पहला नियम ये है कि आठ आठ घंटे जो बताया था ना कि कर्म सबको करना है।
वो उसके बगैर जी रहे हैं ना,
हाँ, नहीं कर्म करना है पहली बात,
वो तो खत्म हो गई, वो बात तो खत्म हो गई अभी, इतिहास मत दोहरा।
हाँ, और दूसरा नियम सर ये है कि जो दुख अगर दूर करना है और सफलता अगर चाहिए है तो।
नियम में अगर मगर नहीं होता, बैठ जा, अगर मगर नियम में नहीं होता है, समझो। देखो मैं बताता हूँ सिंपल, आप लोग है ना पकड़ो उसको, आप ही जी रहे हो और आप ही के जीवन के नियम पूछ रहा हूं, समझ लेना। इतना जीवन गुजारा है, सबने ज्ञान पाया है, पक्का बता रहे हो?
हाँ
बताओ। चलो
सर, सभी मनुष्य अपना ऊर्जा, इंटेलिजेंस, Psychology के हिसाब से काम करेगा।
देखो मैं बताता हूं सिंपल। सो, हमें यह समझना रहा कि जो कुछ भी मनुष्य को सिखाया जाना चाहिए वो कोई सिखा नहीं पा रहा है। क्यों? क्योंकि बहुत कम लोग हैं जो मनुष्य जीवन के बारे में जानते हैं। पूरे इतिहास में मनुष्य जीवन को अच्छे से समझने वाले ज्यादा से ज्यादा दस लोग हैं। ये दिक्कत है और ये सीधा सत्य है। अब क्योंकि Bhagavad Gita बड़ा ही टू द पॉइंट ग्रंथ है, तो मैं बार-बार Bhagavad Gita को कोट करता हूं क्योंकि उसे समझने की कोशिश करनी चाहिए, कोई रेंज के बाहर नहीं है। लेकिन वो तभी समझोगे जब बेवकूफी भरा ज्ञान हटा दोगे, वरना गीता के अपने अर्थ निकाल लोगे। सो Krishna गीता में दो बातें कहते हैं कि हे अर्जुन, तू जो कह रहा है कि मैं युद्ध से भाग जाऊं या संन्यास लूं या कर्म ही ना करूं और ये वो, तो कर्म तो करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि कोई भी मनुष्य एक क्षण को भी बिना कर्म करे नहीं रह सकता है, है ना। आपको खाने का मजा लेना है तो भी कर्म तो करना पड़ेगा, है ना। सोना है तो भी रजाई तो ओढ़नी पड़ेगी, है ना। बिना कर्म के कुछ हो नहीं सकता, ये नियम है। मनुष्य पल भर को भी बिना कर्म के नहीं रह सकता। बात समाप्त हो गई।
I Am Gita by Deep Trivedi is the number one bestseller at Amazon. I Am Gita is also a bestseller at all leading bookstores of India. I Am Gita, Psychology of Bhagavad Gita Explained like never before with essence of all 700 shlokas.
अब मनुष्य जीवन की उलझन कहाँ है उस पर हम बाद में आएंगे, लेकिन उलझन कहाँ है कि उसे समझ में नहीं आ रहा है कि कौन से कर्म करना है ना, बरोबर ये उलझन है। तो गलत कर्म कर रहे हैं, गलत परिणाम आ रहे हैं, लेकिन वो चैप्टर डिफरेंट है। दूसरा, Krishna ने कहा कि मनुष्य आपसी सहयोग के बगैर पल भर को नहीं जी सकता है, ये नियम है। बात समाप्त हो गई। मनुष्य आपसी सहयोग के बगैर पल भर को भी नहीं जी सकता है, और ये बड़ी खूबसूरत बात है। मनुष्य जीवन के ये दो सत्य हैं, क्लियर? हम्म, कोई आदमी ये कह सकता है कि मैं किसी के सहयोग के बगैर एक मिनट रह सकता हूं? बताओ, कोई नहीं रह सकते ना, बरोबर है। अच्छा, और हम तो चर्चा मनुष्य के जीवन की कर रहे हैं, बाकी हमारा सब्जेक्ट भी नहीं है। प्रकृति में क्या हो रहा है, कौन सा तारा कब टूटेगा, ये सब हमारे सब्जेक्ट भी नहीं है। तो धर्म का अर्थ तो सिंपल हुआ कि जो सही कर्म करते सिखाए और आपसी सहयोग सिखाए, है ना। तीसरा तो कोई धर्म नहीं हुआ। चर्चा मनुष्य जीवन की है ना, धर्म में भी थोड़ा सा समझना। इसके अलावा जो कुछ भी है वो बड़ी अच्छी बातें होंगी, मुझे नहीं मालूम। अब हम आपसी सहयोग पर आते हैं। एक मनुष्य का जीवन जो आप लोगों ने गुजारा है आज तक, कोई बताए कि उसने टोटल कितने आदमियों का सहयोग लिया होगा? कोई बताए आराम से, शांति से। आप ही के जीवन की बात है और कोई बड़े कॉम्प्लिकेटेड सवाल नहीं है कि आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, है ना। ना is equal to M C square पूछ रहा हूं, ना बल्ब कैसे बन सकता है ये पूछ रहा हूं, है ना। आप जो आज तक जिए हैं, आपके हिसाब से आपने कितने व्यक्तियों का सहयोग लिया होगा? कोई एक मनुष्य माइक लेकर बताए।
सर काउंटिंग नहीं है उसकी, काफी लोग हैं, बिकॉज फ्रॉम द बर्थ अगर तुम देखो तो
काउंटिंग ही नहीं हो सकती है। कितने होंगे? पचास, सौ, पांच सौ, हजार,
सर काफी होंगे, क्योंकि प्रोफेशंस भी देखो, डॉक्टर्स आ जाते हैं, फिर
कितने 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 कितने? अरे सौ,
हंड्रेड हंड्रेड टू हंड्रेड तो होंगे ही मिनिमम, ज़्यादा ही होंगे सर एक्चुअली, नेबरहुड भी ये वो।
ठीक, पांच सौ, ठीक है।
हाँ।
इसकी कल्पना नहीं की जा सकती है, क्योंकि हम अभी से मतलब शुरू से जितने भी मनुष्य हुए हैं सबके भरोसे जी रहे हैं हम।
क्यों?
तो हम सबके मतलब ऋणी हो जाते ऋण हो जा ऋणी हो जाते हैं।
खड़े रहना। तू जवाब तो एकदम परफेक्ट देता है, बरोबर? तुमने मेरी सारी किताबें पहले से पढ़ रखी है क्या? सारे लेक्चर सुने हुए हैं क्या?
हाँ सारे लेक्चर सारे सुने हैं।
जादूगर है। गुड, सुने हुए हैं। चलो अच्छा है, लेक्चर सुने हुए हैं इसलिए ओके गुड।
ओके हाँ।
पर कंप्यूटर अच्छा जगह रहता है, अच्छी बात है। देखो, एक मनुष्य जो इसने बोला वो एकदम सही बोला। आप करोड़ों मनुष्य के भरोसे अब तक जिए हैं, सौ दो सौ पांच सौ हटा दो, करोड़ों मनुष्य के भरोसे जिए हैं। किसी ने कपड़े खोजे हैं, बरोबर है? फिर कपड़े भी कैसे कैसे खोजे हैं, कल्पना करना। यदि वो नहीं होगा तो आप क्या करोगे? बड़ी मस्ती आती है, चलो आज ठेले पे जाके पानी पूरी खाएंगे। अबे किसी ने पानी बनाई, किसी ने पूरी बनाई, है ठेला खोला उसकी तो छोड़ ही दो आप। सुबह से शाम तक अभी हम बैठे हैं, किसी ने माइक खोजा है, किसी ने लाइट खोजी है, हैं? अरे कल्पना नहीं कर सकते, इतने मनुष्यों के एहसान के तले हर मनुष्य दबा हुआ है। क्लियर है? एनी कंफ्यूजन? हम्म? अब यदि आपसी सहयोग न हो तो भले ही वो Krishna हो, क्योंकि नियम का अर्थ कभी ये नहीं होता जैसे ये धार्मिक लोग बताते हैं। नियम का अर्थ होता है आबाद कोई नहीं है, इससे आजाद कोई नहीं है। एक पल को भी बचा नहीं जा सकता। Krishna भी छप्पन भोग खाते थे, कपड़े पहनते थे, रथ चलाते थे, हथियार वापरते थे, बांसुरी बजाते थे, उस पे भी कईयों का एहसान था। चलते थे, फिरते थे, हंसते थे, उठते थे, बैठते थे, तो लाखों का एहसान है Krishna के जीवन पर भी। ये बात समझ में आ गई? अब दिक्कत कहां है समझना। आपसी सहयोग तो ले रहे हो आप, और जिनके सहयोग के कारण जिंदा है समझना, उनको तो कोई याद ही नहीं करता। सोचना, हम अच्छे इंसान कैसे हैं। कभी किसी को ख्याल आता है पानी पूरी खाते वक्त कि अरे किसने खोजी होगी? मजाक है, ऑर्डिनरी चीज है। कल्पना करो, कल्पना करो। कभी सोचते हो शाम को बैठे हैं, पत्ते खेल रहे हैं, टेबल टेनिस खेल रहे हैं, किसी ने तो खोजा है, है ना? खोजा है ना? आंख चली गई, चश्मे आ गए, किसी ने तो खोजा है। कितना खोजा है? लीवर खराब हो गया, ट्रांसप्लांट हो गया, किसी ने तो खोजा है। कितना खोजा है? कल्पना आ रही है।
अब बाकी सब तो छोड़ो, हमें ज़्यादा से ज़्यादा कल्पना क्या आती है, अकल कितनी चलती है? माँ बाप ने पैदा करा, स्कूल में पढ़े, चार दोस्त, हाँ है ना। अरे करोड़ दो करोड़ के सहारे तो एक जीवन गुजर रहा है जिसमें आपने कुछ नहीं किया है, फ्री फंड में उपलब्ध है आपको। दुर्भाग्य है, फ्री फंड में उपलब्ध है, कोई याद नहीं करता है, है ना। कोई कभी पढ़ते वक्त याद नहीं करता है कि किसी ने पेपर खोजा, किसी ने बाइंडिंग खोजी, किसी ने लाइट खोजी, किसी ने पलंग खोजा, किसी ने कुर्सी बनाई। बड़ी मस्ती में जीते हैं, है ना, बाप का माल समझ के सब जन है। गलत है ये, ये अच्छे इंसान की निशानी नहीं है, ये अच्छे इंसान की निशानी नहीं है। इसका अर्थ ये है कि हमारा प्राकृतिक मन मार डाला है। जो हमारा मन था वो ऐसा नहीं था, ये विकृत कर दिया गया, उसको भी छोड़ो। जिंदा मनुष्यों का सहयोग, जिंदा चीजों का सहयोग मनुष्य को लेना पड़ता है।
I Am Gita by Deep Trivedi is the number one bestseller at Amazon. I Am Gita is also a bestseller at all leading bookstores of India. I Am Gita, Psychology of Bhagavad Gita Explained like never before with essence of all 700 shlokas.
अब एक चीज सब जने बड़े ध्यान से समझना, जो मैं बार-बार कहता हूं कि मुझे बड़ा दर्द है कि युगों से मनुष्य कष्ट में है और युगों से इतना ज्ञान दिया जा रहा है कि ज्ञान देने वाले मेरी पहली हिट लिस्ट में हैं। क्यों? क्योंकि सब गड़बड़ कर दी। एक मनुष्य जीवन के लिए प्रकृति ने जो रचना करनी थी कर दी, हवा दे दी, पानी दे दिया, धरती दे दी, वनस्पति दे दी, जो देना था सब दे दिया। शानदार मन दिया, शरीर दिया, बुद्धि दी, जो देना था सब दिया, हाथ दिया, पांव दिया, क्या नहीं दिया, आंख दी, कान दिया, क्या नहीं करा प्रकृति ने। छोड़ो, क्या नहीं करा करोड़ों मनुष्यों ने, क्या नहीं करा। अरे जिसको नंबर है वो सोचे चश्मा हटा लो तो क्या होगा, भूख लगी है खाना ना खोजा होता तो क्या होता, आग ना खोजी होती तो क्या होता। सोचना, अब करोड़ों मनुष्यों ने करा, प्रकृति ने करा, ये क्यों करा कि ये बेचारा जो नमूना है ये हंस के जी ले, है ना, बराबर है। अब ज्ञानियों को देखो और ईमानदारी की बात है, हम अपने को देखें, करना कुछ नहीं है और जीवन में परेशानी है। हवा मिल गई, पानी मिल गया, खाना मिल गया, पानी पूरी मिल गई, डोसा मिल गया, कितनी चटनियां, कितनी जात की दाल खाते जाओ, पिज्जा खाओ, पास्ता खाओ, चाइनीज खाओ, नूडल्स खाओ, हैं, ये कपड़ा पहनो, वो कपड़ा पहनो, इस गाड़ी में घूमो, उस गाड़ी में घूमो, यहाँ घूमो, वहां जाओ, ये संगीत सुनो, कितने गाने, कितनी पिक्चरें, सबके एहसान तले दबे हैं, सबका उपयोग कर रहे हैं 24 घंटे, और फिर भी जीवन में परेशानी है। बोलो, बात समझ में आ रही है? गलत तो हो रहा है कि नहीं हो रहा है? अब सोचो उन करोड़ों लोगों को हटा दो तो क्या हो जाएगा जीवन? ना कपड़े खोज पाएंगे, ना खाना खोज पाएंगे, ना कुछ समझ में ही नहीं आएगा। सब रेडीमेड मिल रहा है, फिर भी परेशान है। इसका मतलब साफ है कि मनुष्य सो गया है, उसको सुला दिया है बेवकूफों ने, और उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा है। क्योंकि मेरी पहली बात यही है कि मनुष्य परेशान है, ये बात मेरे समझ के बाहर की है। उसको करना कुछ नहीं है, करना तो कुछ नहीं है, खाना पीना घूमना सोना, अब काम तो करना पड़ेगा, 8 घंटे उसमें भी परेशानी, तो सब कुछ उल्टा सुल्टा हो गया है। ये बात तो बराबर है, है ना, क्योंकि गलत बात है, यही तो अधार्मिकता है। इसीलिए जब मैं गीता समझाऊंगा आपको इनिशियल स्टेज पर Psychology, तो Krishna का सीधा ऑब्जेक्शन ये है कि कष्ट में कैसे हो, बस, और कोई पाप नहीं है। वो मूर्ख हैं जो पाप की हजार परिभाषाएं देते हैं, वो तो बदमाश लोग हैं, अज्ञानी है, सोए हुए हैं, फ्रस्ट्रेटेड है, जो कह दूं मैं। पाप की एक ही परिभाषा है कि आप संकट में हो। इतना प्रकृति ने दिया, इतना करोड़ों लोगों ने दिया, और फिर हम जिंदा हैं आज। तो माता ने, पिता ने, भाइयों ने, दोस्तों ने, कहां कहां कहां, किन किन लोगों ने, कब कब, लेकिन हमारी निगाह ही नहीं घूमती, हमारी तो निगाह ही नहीं घूमती। कोई कुछ भी कर ले, थक जाते हैं बेचारे। 200-500 तो जिंदा मनुष्यों को थका देते हैं। क्यों? ताकि हम हंस लें, हम जी लें। ये कम पड़ रहे हैं तो वो भी आ जाते हैं, लेकिन जीवन फिर भी नहीं बन रहा है।
मतलब मन का कंप्यूटर जो है वो पूरी तरह से करप्ट हो चुका है। अब सिंपल बात है कि धार्मिक कौन है? सिंपल परिभाषा समझना पड़ेगी कि धार्मिक कौन है, मुझे बताओ कौन है। इतनी बात कही उसमें परिभाषा आ गई, सिर्फ ग्रास्प करके एक सेंटेंस में बताओ। बोल, खड़े होके बोल यार।
जो धन्यवाद देता है इन लोगों को जो इन, इन्होंने जो दिया है और खुद भी कंट्रीब्यूट करता है इन सब क्रिएटिविटीज़ में, वो नहीं मैं पढ़ता नहीं हूँ।
वो पढ़ पढ़ के बोलता है, नहीं पढ़ पढ़ के बोलता है। सिंपल, धार्मिक कौन है तो आगे निकल गया। खैर ऐसा मत करो यार। देखो
सर वही बोलना था, कृतज्ञता का भाव। हाँ।
देखो, धार्मिक वो है जो कष्ट में नहीं है, पहली बात तो बराबर है। इतने लोगों के एहसान के बाद अगर आपको कष्ट है तो आप अपने आप को धार्मिक नहीं कह सकते। दूसरी कोई परिभाषा नहीं है Krishna की, मेरी और प्रकृति की। मूर्खों की क्या परिभाषा, उसमें मैं जाता नहीं हूं, है ना। मनुष्य कष्ट में हो, आपको कष्ट है, आप गलत हो, आप ठीक इंसान नहीं हो, बरोबर है। और जो इसने कहा वो तो मैं हमेशा कह चुका हूं कि हर बार धन्यवाद का भाव रखोगे तो जाके इंटेलिजेंस जगेगी। यार कपड़े पहन रहे हो तो किसी ने तो बनाए, किसी ने खोजे होंगे। और उस समय कल्पना इतनी करो, सिर्फ सिंपल पानी पूरी खा रहे हो, कल्पना करो कि आपने 50 साल के जीवन में, 30 साल के जीवन में पानी पूरी और उसका मसाला छोड़ो, कोई एक पूरी भी नई तरीके से खोजने की कोशिश करी है? कोशिश करना, मिलेंगे, बड़ी ऊर्जा चाहिए उसके लिए। ये सब धार्मिक लोग थे, समझ लेना। तो भगवान कौन है? बड़ा सिंपल है, समझ लेना। Bhagavad Gita में या प्रकृति आपको यहां वहां नहीं घुमाएंगे। धार्मिक कौन है? जिसको कष्ट नहीं है। और भगवान कौन है? वो ही जो ये सोचता है कि यार प्रकृति ने इतना दिया, इन करोड़ों लोगों ने इतना किया, मैं सबके भरोसे जिया, तो मेरी ड्यूटी क्या, मरने के पहले किसी को लाइट दे जाऊं, कुछ नया दे जाऊं कि करोड़ों अरबों मनुष्य उसका फायदा उठाते रहे। जो ये काम कर जाता है वो भगवान, बाकी कौन भगवान? <laughs> बाकी कौन भगवान? और कोई भगवान नहीं है। ये बात समझ में आ गई? ये सब भगवान हैं जिनके भरोसे हम जी रहे हैं। अब उनको तो कोई भगवान मान नहीं रहा, उनका एहसान मान नहीं रहा, और जने कैसे कैसी आइटमें ढूंढ लाए भगवान के नाम पे, तो जीवन कैसे बनेगा? जीवन कैसे बनेगा?
सो मनुष्य का ये कर्तव्य है कि वो मरने से पूर्व, क्योंकि करोड़ों के एहसान तले दबा है, तो कुछ ऐसा करके मरे कि करोड़ों का उद्धार करे। बस ये जीवन का मकसद है जो सेट है प्रकृति की तरफ से। Krishna यही कह रहे हैं कि आपस में सब मिलकर एक दूसरे का उद्धार करो, तुम कहां जा सकते हो? एक एडिसन, एक आइंस्टाइन, एक स्टीव जॉब्स, एक मोहम्मद रफी, एक गालिब, हैं, इतना कर सकते हैं। एक लॉरेल हार्डी बोलो, कितना कर गए हैं, कितना कर गए। तो सोचो यदि पूरे 500 करोड़ ऐसे हो जाए तो मनुष्य यहां बैठा रह जाए, यूं मिले, चल मैं मंगल पे मिलता हूं तेरे को शाम को, हैं, कॉफी वहीं लेंगे। क्या बात है, ये मनुष्य का अधिकार है, पूरे ब्रह्मांड पर राज करे, लेकिन यहां तो करना किसी को कुछ है ही नहीं। अभी खुद ही कष्ट में है, बस वो गलत है। और हमारी चर्चा ये चल रही है कि कष्ट कैसे दूर करें। तो पहली स्टेप है कष्ट दूर करो, दूसरी स्टेप है उस ऊंचाई तक उठने की कोशिश करो जहां से कुछ शानदार क्रिएटिव हो जाए। लेकिन वो तो बच्चों के लिए चांस है। बड़े कष्ट दूर कर लें, बहुत बढ़िया बात है, है ना, बाकी चीजें फॉलो कर ले। हालांकि कर तो कोई भी सकता है, क्रिएटिविटी कुदरत का कमाल है। अभी बात क्लियर हो गई, किसी को कंफ्यूजन? मेरी कोशिश ये है कि आपके कष्ट दूर हों और जो यंगस्टर्स है 10 साल, 12 साल, 15 साल, 18 साल, 22 साल, कि उनका कंप्यूटर कुछ ऐसा जादू कर जाए कि वो महान हो जाएं, कुछ दे के जाएं, है ना। चाहे कबीर के दोहे दे जाओ, चाहे गालिब के शेर दे जाओ, मस्ती आ जाती है। और सोचना ये है कि रेडीमेड दोहे अवेलेबल हैं, रेडीमेड गाने अवेलेबल है, पिक्चरें अवेलेबल है, गाड़ियां बन गई, एसी बन गया, कपड़े बन गए, पार्टियां बन गई, पब्स बन गए हैं, रेस्टोरेंट्स बन गए, लेकिन हम दुखी के दुखी हैं, हम दुखी के दुखी हैं, क्योंकि हम अच्छे लोग नहीं हैं। बस मैं ज्यादा परिभाषा नहीं जाता, है ना, बात समाप्त हो गई। सो खुश रहो, सोचो कि यार हम कुछ कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे हैं, मुफ्त का खा रहे हैं, फिर भी दुखी हैं, ये गलत है, बरोबर ना। तो धन्यवाद दो भैया कि पानीपुरी वाले हैं जिसने खोजी, हम तो नाम भी नहीं जानते कौन है, हैं, लेकिन पूछो बुजुर्गों से, पानीपुरी का नाम सुनते ही यूं हो जाते हैं ना। ठीक है, चलो।
I Am Gita by Deep Trivedi is the number one bestseller at Amazon. I Am Gita is also a bestseller at all leading bookstores of India. I Am Gita, Psychology of Bhagavad Gita Explained like never before with essence of all 700 shlokas.